जब आप अमीर होते हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं लेकिन बच्चे के बिना सब कुछ बहुत बोरिंग होता है और कैंडिस बच्चों के बारे में सब कुछ जानती है गाड़ी धीर करो माइकल वहाँ एक लड़की है हाँ डेबी बच गई वो इतने लंबे समय से उस सड़क पर खड़ी है माइकल हमें इस बच्ची को एडॉप करना होगा हमारी एक बेटी होने वाली है क्या तुम उस पर यकीन कर सकते हो बस इस बच्ची के साथ उसकी मॉम भी आएंगी वो वहाँ है मैरी ट्रिप के लिए दया है चलो चले है ये डील नहीं होई थी गरीब फैमिली अपने नए घर में जा रही है आपका स्वागत है इसे अपना ही घर समझे ये परियोग की कहानी के पैलिस जैसा है इसे पकड़िये डाइक चलो एक बार घूम लेते ह मॉम मुझे लगता है कि हमारा बेबी को एडॉट करने का आइडिया फेल हो गया और ये हमारा लिविंग रूम है मैं अपनी चीज़ें यहां रखती हूँ सब कुछ बिलकुल नया है डेबी क्या तुम इसे पहन कर देखना चाहोगी जरूर क्यों नहीं अब डेबी एक पर चलो इमेज में थोड़ी गोल्डन शाइन एड करते हैं एक लेडी को ऐसा ही दिखना चाहिए और सभी जज़िस का वोट एक ही है सबसे ज्यादा नमबर कैंडिस क्या मुझे भी एक नई लुक मिल सकती है ये कोई आसान काम नहीं है लेकिन कैंडिस कुछ सोच लेगी मुझ कितनी अच्छी बात है बस टेस्स सब कुछ बरबाद कर देते हैं लेकिन डेबी के पास दूसरा प्लैन है मौम क्या आप वहां हो हाँ डेबी मैं यहीं हूँ इसे लिखो हमारे पास बरबाद करने के लिए बलकुल वक्त नहीं है अच्छे ग्रेट्स लगबग मिलने ही वा अहीं कनेक्शन चला गया अब डेबी टेस्स को कैसे संभालेगी दूसरी और मैरी के पास एक्कम सही प्लान है क्लास्रूम की सफाई हाँ हाँ अंधर आओ बस कोई शोर मत मचाना मौम अभी से अपनी बेटी के पास जा रही है ये रहे सही जवाब उसे बस इन्हें लिखना होगा लेकिन मिस्टर रायन का ध्यान इस पर चला गया है हमारे पास यहाँ क्या है आपको यह मिलता है माम आप जा सकती है और डेबी काम करती रहो लेकिन अमीर मौम के पास हाई टेक है डेबी मैं यहाँ हूँ मेरे पास जवाब है ये किसी भी चीट शीट से बहुत बहतर और सबसे जरूरी बात मिस्टर रायन को कुछ पता नहीं चलेगा मॉम ने सब कुछ संभाल लिया है और मैरी भी मदद करना चाहती है हरी, मॉम तुम्हारी मदद के लिए यहां है मॉमी, बीच में से हटी है यहां क्या हो रहा है ओ, मॉम स्विर से वही कर रही है उपस, मुझे लगता है कि हम पकड़े गए सब कुछ याद करना ज्यादा आसान होता आलिशान डिनर पूरे जोरो पर है उपस, वो एक खांसा था लेकिन मैरी इसे ठीक कर देगी अपने खाने के मसे लीजिए मॉम मत जाओ, हमारे साथ डिनर खरो उन्हें अच्छा लगेगा अपनी सबसे प्यारी प्लेट निकालने का वक्त आ गया है सूशी, स्वादिष्ट अपने खाने के मसे लो बेस्टी लेकिन मैरी के पास कुछ ज्यादा स्वादिष्ट है और डेबी पहली बार शांदा डिशिस खा कर देखने वाली है और ये बहुत ही स्वादिष्ट है लेकिन वो कभी भी फ्रेंट फ्राइस के लिए मना नहीं करेगी थैंक्यू मॉमी मैरी को कॉम्पेटिशन चाहिए कोई परेशानी नहीं हम आपके यहां के सबसे महंगी सूशी खाना चाहते है अभी जी माम इस शेप को डेली केसिस के बारे में बहुत कुछ पता है उसे कोई नहीं हरा सकता और डिनर टेबल पर है वाउ इतनी बड़ी सूशी देखने में स्वादिश लग रही है अमीर मॉम जी गर लेकिन हम देखेंगे कौन कैसा है डेबी के पास अब एक घर है लेकिन कोई पैट नहीं कितनी प्यारी है डेबी चाहती है क्यों उसके पास एक किटन होता और उसके पास वो सब कुछ होना चाहिए जो वो चाहती है अमीर मॉम जानती है कि उसे क्या करना है हाई डेभी अपने फरी दोस्ते मिलो उसका सपना सच हो गया लेकिन गरी मॉम हार नहीं मानने वाली उसके दिमाग में भी एक फरी पैठ है तुम कहों हो दोस्त मॉमी के पांस आओ क्या तुम्हें एक टेस्टी ट्रीट चाहे है रखो प्लीज मत भागो एक चूले को पकरना आसान महीं है लेकन मैरी ने उसे पकर लिया डेभी बहुत खुश होगी थोड़ी जगा दो कैंडिस हनी मेरे पास तुम्हारे लिए एक सर्प्राइस है देखो यहां कौन है ओ नहीं एक चूपा कैंडिसन छोटे राक्षुसों से बहुत डरती है दूसरी और डेभी बहुत खुश है यह कितनी जल्दी बड़े हो जाती है डेभी का पहले से ही एक बॉर्फरेंट है और उसे बहुत सारे डॉमैंटिक गाने बता है यह भयानक शोर कैसा है इससे ननी डेभी उठ सकती है यह रहाँ शैतान बश्कुल नहीं यह जगा फैंस पिले नहीं है हलो सिक्योरिटी गार्ड उस शोर मचाने वाले को यहां से भगाओ गार्ड जानता है कि यहां से बाहर निकलो लेकिन यह रोमैंस है गार्ड नहीं जानते कि रोमैंस क्या होता है यह कितना बुरा है मैरी लटके को उसका गाना फूरा करने में मदद करेगी उसे बस गार्ड का ध्यान बढ़काना होगा और प्लैन तैयार है सिंगर अपना गाना फिर से गा सकता है और अब मैरी आ गई है वो एक चोर बनी है मुझे पकरने की कोशिश करो रैन काम कर गया रास्ता बिल्कुल साफ है कॉंसर्ट फिर से शुरू करो डेबी जैक ठीक खिर्की के बाहर है वो क्या करना चाहता है आई लोब यू डेबी ओ हाँ वो यहाँ है और मॉम रेस हार गई यह सब एक गलत फैमी है देखो मैं चोर नहीं हूँ तो मैं बेवकूप बना दिया कोई भी घर के रखवाली नहीं कर रहा जैक मैं यहाँ हूँ यह तुम्हारे लिए है स्वीट हार ओ लेकिन मेरे पास वक्त नहीं है बात में मिलते हैं वो कहाँ जा रहा है और आज गार्स थोड़ा जीब बरताब कर रहे है लेकिन किसे फट परता है डेबी के अंदर बहुत प्यार है अब उठने का वक्त है गुड मॉनिंग वर्ल्ट कितना बुरा सपना है एक पिंपल ये अब तक की सबसे बुरी सुबा है मॉम ज़रा इसे देखो मैं अब स्कूल कैसे जाओंगी खबराओं मत हरी मॉमी इसे ठीक कर देंगी ये लोग पिंपल चला गया नैनो टेक मेकप के बारे में क्या खयाल है ओ, शायद हमें नहीं करना चाहिए दरो मत डेबी देखो ये कैसे काम करता है ये शानदार है डेबी भी यही चाहती है चलो इसे ट्राइ करें मैं कैसी दिख रही हूँ डिवाइस खराब हो गया ऐसा होता है चलो फिर से कोशिश करें ये काम नहीं किया गैजट खराब हो गया है लेकन गरीब मॉम को मेकप के बारे में बहुत कुछ पता है और इसके लिए आपको किसी गैजट के जरुवत नहीं है हम इसे पुरानी तरीके से करेंगे अपनी आईब्रोस के लिए कोईले का इस्तिमाग करो और चलो पलकों पर थोड़ा सा वॉल पेंट लगाए लेकिन अब मज़ेदार और स्वादिश्ट हिस्वे के लिए चलो तुम्हारे लिप्स पर ब्लूबेरी जैम लगाते है अब हम रिजल्ट देख सकते है ये एक बुरा सका है आप इस तरह स्कूल नहीं जा सकते लेकिन मॉम खुद से बहुत खुश है उन्हें उदास ना करना ही बहतर होगा मॉम मुझे अभी आपी जुरुत है देखो ये बलकुल नई चीज है बाल बढ़ाने का स्प्रेर मुझे ये चाहिए प्लीज जब डेबी कुछ चाहती है तो आप ना नहीं कह सकते बड़े पर्स के साथ सभी सपने सच हो सकते है मॉम आप सबसे अच्छी हो ठांक यू ठीक है ये से ट्राइ करने का वक्त है स्प्रे करो और देखो कि क्या होता है क्या ये काम कर गया बहुत बढ़िया मॉम देखो मेरे बाल कितने लंबे है बाल सुन्दर और बहुत काम के होते है लंबे बाल बेचे जा सकते है हनी हम तुम्हारे नए बालो पर थोड़ा काम करने वाले है हिलना मत हो गया क्यों छोटे बाल भी खराब नहीं होते और मॉम कुछ पैसे कमाने वाली है और जादूई स्प्रे से बाल उगाना पहुत आसान है लेकिन मैरी के पास एक बड़ा बिजनस प्लान है लंबे बाल किसी भी हद तक बेचे जा सकते है ले लीजिए मॉम और अब एक बार फिर जादूई स्प्रे का इस्तेमाल करते है लेकिन अमीरों की ब्यूटी की चीज़े बहुत जल्दी खतम हो जाती है डेबी, सराइने देखो हम अमीर है इससे कोई फर्ट नहीं परता कि तुम्हारे बाल कितने लंबे है सबसे जरूरी बात अपनी मॉम को खुश रखना है आज डेबी का बढ़ते है कितना खास दिन है और पहला गिप्ट मॉम की तरफ से है ये स्वादिश लग रहा है और बोनस में एक खास विश है रखो हनी, हमारे पास एक बड़ा केक है लेकिन मैरी भी कुछ लाई है ये एक स्वेटर है उसने इसे खुद बनाया है लेकिन कैंडिस के पास कुछ बहतर है दुनिया का सबसे बड़ा बेर और डाडी कुछ बूर लाई है लेकिन मैरी डेबी को एक पोस्टर दे रही है डेबी कॉटनी से बहुत प्यार करती है माइकल, तुम्हें पता है कि क्या करना है चलो आगे बढ़ो हलो, क्या है ये डेबी की मनपसद सुपरस्टार है और वो दरवाजा खटखटा रही है ये वही है कॉटनी, दुनिया के सबसे बड़ी स्टार और वो खुट डेबी को बड़ देविश करेगी ये एक नया हिट है सिरफ उसकी सबसे बड़ी फैन के लिए अमीर मॉम फिर से जीद गई लेकिन सेलेब्रिटीस की किसे सिर्वत है सबसे ज़लूरी चीज फैमिली है मॉम्स, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ सबसे पहले बिसनस लेकिन आज माइकल का दिन खराब चल रहा है उसके सारे पैसे डूब गए है मेरे लिए एक डॉक्टर बुलाओ, अभी ये गरीब आत्मी बेहोश हो गया माइकल आज माइकल की तरह नहीं रहा लेकिन उसने सब संभाल लिया है है ना, पैसे गिनते रहो सब खतम हो गया हमारे सारे पैसे डूब गए ओ नहीं, इससे बुरा और क्या हो सकता है लेकिन ये तो सरफ शर्वात है हमारे पैलिस ते बहार निकलने का वक्त आ गया है भागो और वापिस मताना हम बहुत मुश्किल से बचे अब हम क्या करें क्या हमें सड़क पर रहना होगा मॉम्स, मेरे पास एक आइडिया है हम खुद के लिए एक नई अमीर फैमिली ढूडेंगे चलो लकी साइन को बहार निकाले रुको कोई है, कोई भी